भारत में पहली जमीन और पानी में चलने वाली बसका उद्घाटन सोमवार को फिरोजपूर के हरी के पतन में उप्प मुखे मंतरी सुख बेर सिंग बादल ने किया दस करोड की लागत से बना ये प्रोजेक्ट उप्पमुखे मंतरी सुख बेर सिंग बादल का ड्रीम प्रोजेक्ट था पानी में चलने वाली इस बसका उत्खाटन करने के बाद सुख बेर संग बादल ने इस बस में बैठ कर हरी के की सेर की इस मोगे उनके साथ अकाली दल के कई दिगजनेता मजूद थे हाला कि ये बस फिरोजपूर के हरी के पतन में ही चलेगी इस बस में ड्राइवर सही 34 लोगों के बैठने की सीटे लगी हुई है इस बस में सुरक्षा के भी पुक्ता इंतजाम किये गए है हरी के में प्रटको को खुमाने के लिए ये बस 12 किलोमीटर तक का सफर तै करेगी यही नहीं अमरिसर के रेलवे स्टेशन से प्रटको को हरी के ले जाने के लिए तो एसी बसों को चलाया जाएगा प्रेटकों को हरी के वेटलेंड से पानी वाली बस में खुमाने के लिए सरकार द्वारा 2000 रुपाई किराया निर्धारित किया गया है इसके साथ ही यदि कोई प्रेटक पानी वाली बस में केवल हरी के वेटलेंड की सेर करना चाहता है तो उनके लिए 800 रुपए का किराया निश्चित किया गया है वही इस दोरां उपमुख्य मंतरी सुख बेजिक बादल ने कहा कि कई पार्टियों ने उनके इस प्रोजेक्ट को मजाग समझा था लेकिन आखिरकार उन्होंने पानी में बस चला ही दी इस मौके उन्होंने अपनी विपक्ष पार्टियों पर तंज करते हुए कहा कि अब उनको इस बस में शेयर करवाएंगे है कि दोनुजार क्रोने